Hey guys welcome back again my YouTube channel. जी हाँ दोस्तों, आप सभी कैसे हो? आई होप आप सभी बढ़िया होंगे। यार दोस्तों, एक और शानदार वीडियो के अंदर आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक और नई वैकेंसी के बारे में। उससे पहले दोस्तों, अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ यार आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर लीजिए। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट दोस्तों, आपको दो चीज़ें देखने को मिल रही होगी। नंबर एक पे दोस्तों दो वैकेंसी निकली है, रिसर्च असिस्टेंट की। उसके बाद में दोस्तों हम बात करेंगे Lab Technician की। सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों Lab Technician की, क्योंकि ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है और काफ़ी सारी ऑडियंस Lab Technician की है। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों जो पोस्ट का नेम है वो है Lab Technician, ठीक है गाइस। फिर उसके बाद में जो दोस्तों आपको यहाँ पे पोस्ट देखने को मिल रही है वो है दो पोस्ट आपको देखने को मिल रही है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ की अगर हम सैलरी की बात कर लेते हैं इस पोस्ट की, तो वो है बीस हज़ार प्लस, ठीक है guys, twenty four percent H R A, ठीक है गाइस। तो बीस हज़ार इसके अंदर सैलरी है। आ, उसके बाद में दोस्तों अपन इसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। तो सबसे फर्स्ट जो इसके अंदर क्वालिफिकेशन मांगा गया है वो है twelfth pass in science subject, तो ट्वेल्थ पास होना चाहिए। फिर उसके बाद में दोस्तों टू ईयर का डिप्लोमा, दोस्तों DMLT आपका होना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है guys. Two year diploma in medical laboratory technician, ठीक है गाइस। उसके बाद में दोस्तों और के अंदर पी एम डब्ल्यू भी होना चाहिए और रेडियोलॉजी का दोस्तों आपको जो भी रिलेटेड सब्जेक्ट है वो भी आपके होने चाहिए, ठीक है गाइस। उसके साथ ही साथ में अगर हम बात कर लेते हैं one year D M L T plus, दोस्तों वन ईयर एक DMLT प्लस भी होता है, ठीक है गाइस। तो one year D M L T, one year requirement experience, D M L T plus one year का एक्सपीरियंस आपका रिक्वायर्ड है इसके अंदर, ठीक है गाइस। आपका DMLT होना चाहिए, साथ ही साथ में एक साल का आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए रिकॉग्नाइज्ड जो भी ऑर्गेनाइजेशन है या इंस्टीट्यूट है उससे, ठीक है गाइस। उसके बाद में two year field laboratory experience, two year का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, animal house keeping government recognise organisation, ठीक है गाइस। और उसके बाद में दोस्तों BSc degree should be treated as three year experience. दोस्तों अगर आपकी बीएससी है तो आपको तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए लैब के अंदर, ठीक है गाइस। और काफ़ी सारे दोस्तों अब किस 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 का नॉलेज आपको होना चाहिए या किस किस का एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको कलेक्शन का, ठीक है गाइस। तो कलेक्टिंग और स्वैब का आपको जो भी स्वैब होते हैं कैसे वेंस से सैंपल लिया जाता है, आइसोलेशन कैसे, और उसके बाद में दोस्तों हैंडलिंग कैसे कैसे हैंडल कर सकते हो आप पेशेंट को, ठीक है गाइस। ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है। साथ ही साथ में दोस्तों जो डाटा एंट्री है, कैसे डाटा एंट्री करना है, कैसे सैंपल लेना है, हर एक चीज़ आपको नॉलेज होना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों अगर हम बात करते हैं एज की, तो अप टू थर्टी ईयर, ठीक है गाइस, आपकी एज तीस साल से कम आपकी एज होनी चाहिए, ठीक है गाइस। और उसके बाद में जो नेक्स्ट कॉलेज है, जो नेक्स्ट कॉलम है वो है ड्यूरेशन। जो इस वैकेंसी की ड्यूरेशन है वो वन ईयर की है, ठीक है गाइस। और अब दोस्तों ये लोकेशन अगर आपके पास की है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। साथ ही साथ में दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ जनरल जो भी आ, आ, जो भी जनरल पॉइंट है आप उनको पढ़ सकते हो। अगर और भी इन्फॉर्मेशन के लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा, आप सीधा जाओगे टेलीग्राम ग्रुप आपको ज्वाइन हो जाएगा। और साथ ही साथ में दोस्तों ये पीडीएफ आपको वहाँ पे अवेलेबल हो जाएगी, आप इसे पूरी ही पीडीएफ पढ़ सकते हो। अगर दोस्तों फिर उसके बाद में हम बात करते हैं, इसके अंदर एक और वैकेंसी है, वो है रिसर्च असिस्टेंट की। इसके अंदर वैकेंसी निकली है, काफ़ी अच्छी सैलरी है, पैंतीस हज़ार। तो दोस्तों आपसे आपका कोई भी रिलेटिव है या आपका फ्रेंड सर्कल है, आप उसको भी ये वीडियो शेयर कर सकते हो दोस्तों, वो अगर इस फील्ड से है, ठीक है गाइस। तो फिर उसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं ये वैकेंसी कहाँ के लिए निकली है। ये वैकेंसी निकली है दोस्तों आईसीएमआर के अंदर, ठीक है गाइस। तो, तो आईसीएमआर क्या होता है, Indian council of medical research के अंदर ये वैकेंसी निकली है, ठीक है गाइस। तो आईसीएमआर के अंदर वैकेंसी निकली है। और फिर उसके बाद में दोस्तों आ, किस डिपार्टमेंट के अंदर है, तो ये है national institute research reproductive and child health के अंदर, ठीक है गाइस। अब दोस्तों ये वैकेंसी कहाँ पे निकली है, तो ये वैकेंसी निकली है जागीर, ठीक है, जहांगीर मोरवंजी मुंबई के अंदर दोस्तों ये वैकेंसी निकली है। तो ऐसे में दोस्तों मुंबई के लोकेशन के पास आपका घर है तो आप ऐसे में इसके लिए अप्लाई कर सकते हो या आप इस वैकेंसी के पास।